श्वसन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। जो respiration होता है वो exothermic reaction कंसिडर्ड की गई है, इस बात को हम देखते हैं। श्वसन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। Respiration एक exothermic reaction कंसिडर्ड की गई है, तो उसका क्या कारण है? वास्तव में जो ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं होती है या exothermic reaction होती है, वे ऐसी अभिक्रियाएं होती है जिन अभिक्रियाओं में जो है क्रियाकारक मिलके उत्पाद तो बनाते हैं, पर उसके साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है, तो उसे हम कहते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो क्या श्वसन के दौरान या श्वसन की या respiration की प्रक्रिया के दौरान क्रियाकारक मिलकर उत्पाद बनाते हैं और उत्पाद बनाने के साथ साथ ऊष्मा भी निकलती है, तभी तो हम कह पाएंगे कि श्वसन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। तो हमारे शरीर में जब भोजन का पाचन होता है तो खाद्य पदार्थ छोटे-छोटे टुकड़ों में बढ़ जाते हैं और इससे हमारे शरीर को ग्लूकोज प्राप्त होता है। ये हम सब जानते हैं कि पाचन क्रिया के समय खाद्य पदार्थ छोटे-छोटे टुकड़ों में बढ़ जाते हैं और जैसे चावल है, आलू है, ब्रेड है, उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, तो इन कार्बोहाइड्रेट के टूटने से हमें ग्लूकोज प्राप्त होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे शरीर में जब भोजन का पाचन होता है तो खाद्य पदार्थ छोटे-छोटे टुकड़ों में बढ़ जाते हैं और इससे हमारे शरीर को ग्लूकोज प्राप्त होता है। जब हमारे शरीर को ग्लूकोज मिल जाता है तो ये ग्लूकोज क्या करता है? ये ग्लूकोज हमारे शरीर की जो कोशिकाएं हैं उनमें उपस्थित ऑक्सीजन, कौन सी ऑक्सीजन? जो हम बाहर से लेते हैं, तो ये ग्लूकोज हमारे शरीर की कोशिकाओं में उपस्थित ऑक्सीजन, जो हमारे कोशिकाओं में ऑक्सीजन मौजूद होती है, उस ऑक्सीजन से मिलकर हमें ऊर्जा प्रदान करता है और ये पूरी प्रक्रिया कहलाती है श्वसन या respiration. तो समझे श्वसन का मतलब कि ग्लूकोज जो है हमारे शरीर की कोशिकाओं में जो ऑक्सीजन उपस्थित होती है उससे मिलकर हमें ऊर्जा प्रदान करता है और इस प्रक्रिया को श्वसन कहते हैं। जैसे अगर हम यहाँ देखें तो देखिए ग्लूकोज है और ये ऑक्सीजन के साथ में इसने आ, क्रिया की और ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड और पानी बनाते हुए ऊर्जा को मुक्त किया या ऊर्जा को प्रदान किया। अब ये जो ऊर्जा हमें मिलती है किस काम आती है? ये ऊर्जा हमारे जीवित रहने के लिए बेहद ज़रूरी है और हमारे शरीर की क्रियाओं को संपन्न करने के लिए बहुत आवश्यक है। और श्वसन की इस क्रिया में हमने देखा कि ऊर्जा निकल रही है, ऊर्जा मुक्त हो रही है, मतलब श्वसन कैसी अभिक्रिया है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। और जब भी हम श्वसन के बारे में सामान्य तौर पर बात करते हैं, श्वसन या respiration की बात करते हैं, तब हम उस समय वायवीय श्वसन की बात कर रहे होते हैं। और इस श्वसन में क्या होता है कि ये हमारी जो कोशिकाएं होती है, जैसे एक ग्लूकोज है, अब देखिए ग्लूकोज छः कार्बन वाला एक अणु है और ये इसका विखंडन कोशिका द्रव्य में होता है। जो वायवीय श्वसन है उसको बता रहा हूँ मैं, तो उसका विखंडन कोशिका द्रव्य में होता है और पायरुवेट बनता है जो कि तीन कार्बन वाला अणु है और एनर्जी रिलीज होती है। और इस पायरुवेट का जो विखंडन है वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है। तो जब पायरुवेट का विखंडन ऑक्सीजन की उपस्थिति में माइटोकॉन्ड्रिया में होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और ऊर्जा प्राप्त होती है। तो ये वायवीय श्वसन की प्रक्रिया। अवायवीय श्वसन में कम ऊर्जा मिलती है, वायवीय श्वसन में अवायवीय श्वसन की तुलना में काफ़ी अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है। तो हम समझ गए कि ये जो श्वसन की क्रिया है इसमें ऊर्जा निकलती है। तो श्वसन हमारी कौन सी अभिक्रिया हुई? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हुई, जो हमारे जीवित रहने के लिए अनिवार्य है। तो आप ये यहाँ से लेकर ये अनिवार्य है तक आप लिख देंगे तो ये आपका श्वसन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, ये पूर्ण हो जाएगा। और अगर कॉन्सेप्चुअल तरीके से आपको समझना हो तो आप वायवीय श्वसन को इस तरीके से भी देख सकते हैं। धन्यवाद।